Hello everyone, welcome to Doubtnut and welcome to your computer application class. तो बच्चों मेरा नाम है आकर्ष और मैं आपका कंप्यूटर टीचर। तो बच्चों आज मैं आपके लिए एक सेशन लेके आया हूं जिसमें आज हम बात करेंगे Theory Based Questions की, जो कि हमारे टर्म टू के लिए इंपॉर्टेंट है। जो यूनिट है हमारी नेटवर्किंग, उसमें जो चैप्टर Internet Basics, उस पर आज मैं कुछ क्वेश्चंस लेके आया हूं। तो ये क्वेश्चंस आपको बहुत हेल्प करने वाले हैं आपके एग्जाम के लिए, क्योंकि एग्जाम में इसी तरह से क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। तो हम कई सारे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और आपको पता चलेगा कि आपको एग्जाम में अगर इन तरह से क्वेश्चंस आते हैं इसी तरह से, तो कैसे आपको क्वेश्चन को लिखना है और कैसे उनकी डेफिनेशन लिखनी है। तो बहुत ही सारे क्वेश्चन हैं, तो चलिए डिस्कस करते हैं वन बाय वन क्वेश्चन और उनके आंसर। तो अगर मैं पहली बात करूं तो सबसे पहले अगर इंपॉर्टेंट है तो जैसे डिफाइन इंटरनेट, ये आपके कुछ टू मार्क्स या वन मार्क्स के अंदर क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि डिफाइन करिए इंटरनेट क्या है। तो आपको कैसे डिफाइन करना है, ये डेफिनेशन मैंने लिखी हुई है यहाँ पे, ठीक है। इसी तरह से आपको डेफिनेशन का यूज करना है कि क्या लिखा है, internet is a vast network that connects computer all over the world through the internet. Internet है क्या? इंटरनेट एक्चुअली एक नेटवर्क है जो कि दुनिया में सारे लोगों को आपस में कनेक्ट करके रखता है और इंटरनेट के थ्रू हम क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन की शेयरिंग करते हैं। तो people can share information and communication from anywhere within a internet connection. तो अगर आपको इंटरनेट डिफाइन करने का आता है तो आप इस तरह से डेफिनेशन लिख सकते हैं। डिफाइन डब्ल्यू डब्ल्यू, तो इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकता है कि भैया डिफाइन करो डब्ल्यू डब्ल्यू क्या है। तो भैया डब्ल्यू डब्ल्यू का फुल फॉर्म सबसे पहले जानेंगे, वर्ल्ड वाइड वेब ये है क्या, which is also known as a web, is a collection of website और वेब पेजेस। डब्ल्यू डब्ल्यू है क्या? डब्ल्यू डब्ल्यू ये एक रिसोर्स है जहां पे आपके वेबसाइट और वेब पेजेस रहते हैं। तो यहां से हम वेब पेजेस और वेबसाइट्स को एक्सेस करते हैं थ्रू दी इंटरनेट, ठीक है। Stored in web server and connected to the local computer through the internet. तो वेब ये क्या है, डब्ल्यू डब्ल्यू ये क्या है, रिसोर्स है जहां पे आपके वेब पेजेस और वेबसाइट स्टोर रहती हैं और हमें इनको एक्सेस कैसे करते हैं, थ्रू दी इंटरनेट. तो अगर इस टाइप की कुछ डेफिनेशंस आए तो आप ये लैंग्वेज यूज कर सकते हैं, ये आंसर यूज कर सकते हैं। चलिए आगे क्या आता है, व्हाट इज वेबसाइट. अगर क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिया जाए कि व्हाट इज वेबसाइट, तो वेबसाइट क्या है, website is a collection of many web pages and web pages are digital files. Web pages होते हैं क्या actually, web pages HTML page होते हैं, वेब डॉक्यूमेंट होते हैं और उन्हीं के कलेक्शंस को हम क्या बोलते हैं बच्चों, वेबसाइट बोलते हैं, ठीक है। तो भाई कलेक्शन ऑफ वेब पेजेस को क्या बोल सकते हैं, वेबसाइट बोल सकते हैं। तो एक या टू, एक या दो मार्क्स के अंदर क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपके एग्जाम के अंदर कि व्हाट इज वेबसाइट. क्लियर है। Now define the web server, ये भी आ सकता है कि भैया वेब सर्वर क्या है। तो वेब सर्वर एक कंप्यूटर की तरह होता है जो कि क्या स्टोर करके रखता है, आपके वेब पेजेस और वेबसाइट्स को स्टोर करके रखता है। इंटरनेट पे जो भी आप सर्च करते हो वो कहां पे स्टोर है, वेब पेजेस पे वेब सर्वर पे स्टोर है और आप एक्सेस करते हो through the web browser. Web browser जब आप कोई भी वेब पेज की रिक्वेस्ट वेब ब्राउजर के थ्रू करते हो तो वो रिक्वेस्ट कहां पे जाती है, वेब सर्वर पे जाती है। फिर आपकी वो रिक्वेस्ट रिसीव करता है और आपको आपकी रिक्वेस्ट के अकॉर्डिंग आपको वेब पेजेस डिलीवर करता है, जो कि वेब ब्राउजर लाके आपको क्या कराता है, डिस्प्ले कराता है। तो web server it is a computer program that opens the web page and response when client computer requested. तो इस तरह से आप डेफिनेशन क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट और क्या आता है, तो भाई शॉर्ट टाइप क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। What is the use of website address, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वेबसाइट एड्रेस का यूज क्यों करते हैं। देखिए वेबसाइट एड्रेस क्या है कि भाई इंटरनेट पे आप कुछ भी सर्च करते हैं, कोई वेबसाइट सर्च करते हो तो उसको एड्रेस के थ्रू सर्च करते हैं, क्योंकि इंटरनेट पे तो millions of trillions of information available है। अब उसमें से जो इंफॉर्मेशन आपको चाहिए तो उसको ढूंढने में हमें हेल्प कौन करेगा, वेबसाइट एड्रेस। तो website address contains the information about the location of the web page, it is also known as the URL. तो इस तरह से आप डिफाइन कर सकते हैं अगर आपसे पूछा जाए what is the website address. और ये आपके बुक के क्वेश्चंस हैं, ये सारे बुक के क्वेश्चंस हैं जिनको हमें सॉल्व कर रहे हैं। Clear? What is the use of search engine. अब सर्च इंजन क्या है, आपको पता है कि इंटरनेट पे बहुत सारी इंफॉर्मेशन है। अब उसको सर्च करने के लिए हमें एक, एक टूल चाहिए जिसका नाम है सर्च इंजन। वो सर्च इंजन कैसे वर्क करता है, जो भी आप क्वेरी, जो भी कुछ सर्च करते हो उसमें से कीवर्ड्स को फाइंड करके आपकी सर्चिंग परफॉर्म करता है और आ, ला के आपको आपका रिजल्ट डिस्प्ले कराता है। ठीक है, तो सर्च इंजन क्या है? Search engine is a software program that helps people to find the information they are looking for online using keyword और फ्रेज। तो सर्च इंजन एक सॉफ्टवेयर है, एक टूल है जो कि क्या करता है आपको कि जब भी आप कोई इंफॉर्मेशन सर्च करते हैं इंटरनेट पे तो कुछ कीवर्ड्स के थ्रू वो सर्चिंग परफॉर्म करता है और आपको आके आपको इंफॉर्मेशन लाके डिलीवर करता है। ठीक है, क्लियर है? तो अगर ये क्वेश्चंस पूछे जाए तो इस तरह से आप डेफिनेशंस लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आते हैं कि what is what is the application of internet. आपसे पूछा जा सकता है एप्लीकेशन क्या है इंटरनेट की। तो इंटरनेट की बहुत सारी एप्लीकेशंस है कि जैसे हम ऑनलाइन कम्युनिकेशन करते हैं इंटरनेट के थ्रू, ऑनलाइन शॉपिंग भी करते हैं जिसे हम ई कॉमर्स बोलते हैं, ई शॉपिंग बोलते हैं, और एजुकेशन पर्पस के लिए जिसे हम ई लर्निंग बोलते हैं, आजकल ई लर्निंग कर रहे हैं हम, ठीक है, e learning, financial transaction, job search, आप जॉब भी सर्च करते हैं, बैंकिंग जिसे फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन बोलते हैं, ट्रांजेक्शन मतलब ई बैंकिंग भी करते हैं आप। तो अगर आपसे ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि what is the application of internet, तो आप ये पॉइंट्स लिख सकते हैं और आप फुल मार्क्स स्कोर कर सकते हैं उस क्वेश्चन के अंदर। क्लियर है? तो बहुत सारे एप्लीकेशन से मैंने कुछ इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन लिख सकते हैं। अगर एग्जाम के अंदर कुछ क्वेश्चन पूछा जाए तो आप इस तरह से लिख सकते हैं।
नाउ अब कुछ ऐसा भी क्वेश्चन आ सकते हैं वन मार्क्स के अंदर, define the term web page और होम पेज। आपको पता है वेब पेज क्या है? वेब पेज एक एचटीएमएल डॉक्यूमेंट है। जब भी आप इंटरनेट पे कोई भी इंफॉर्मेशन सर्च करते हो तो वो इंफॉर्मेशन आपको वेब पेजेस के फॉर्म में डिलीवर होती है। और वेब पेजेस एक्चुअली में है क्या? एचटीएमएल डॉक्यूमेंट, जिसको हमने एचटीएमएल में डिजाइन किया है। तो टर्म क्या हो जाएगा? A web page is a hypertext document provided by website and display to the user in a web browser. और वेब पेज को डिस्प्ले कहां कराते हैं हम? वेब ब्राउजर पे, ठीक है, वेब ब्राउजर पे। क्लियर? कहां पे डिस्प्ले कराते हैं? वेब ब्राउजर पे। होम पेज क्या होता है? किसी भी वेबसाइट का फर्स्ट पेज, किसी भी वेबसाइट का मेन पेज को ही हम क्या बोलते हैं? होम पेज बोलते हैं, ठीक है। तो यहां पे लिखी डेफिनेशन, अ होम पेज और home page is the main web pages of website. तो किसी भी वेब पेज, किसी भी वेबसाइट का पहला पेज जो मेन पेज होता है उसी को हम होम पेज बोलते हैं। तो इस ऐसे टर्म्स आपको डिफाइन करने के लिए एग्जाम के अंदर आ सकते हैं कि what is the web page, ठीक है, and what is the home page. तो ये आ सकता है क्वेश्चन, ठीक है। और क्या शॉर्ट टाइप क्वेश्चन आगे चलते हैं। What is blog, define the blogger also, कि इस तरह से क्वेश्चन की ब्लॉग क्या है और ब्लॉगर कौन होते हैं। तो ब्लॉग क्या होता है? देखिए ब्लॉग होता है एक वेबसाइट, एक्चुअली एक वेबसाइट होती है जो क्या फोकस करती है, रिटर्न कंटेंट पे फोकस करती है। किसी भी टॉपिक पर रिलेटेड लोग ब्लॉग लिखते हैं, मतलब कोई भी इंफॉर्मेशन किसी वेबसाइट के अंदर किसी भी टॉपिक से रिलेटेड उसको हम बोलते हैं ब्लॉग या ब्लॉग पोस्ट भी बोला जाता है। जैसे लेट सपोज मुझे फूड या ट्रैवल करना पसंद है तो मैं ट्रैवल ब्लॉगिंग कर रहा हूं, मैं अपनी एक ऐसी वेबसाइट बना रखी है जहां पे मैं ट्रैवल से रिलेटेड इंफॉर्मेशन शेयर कर रहा हूं और लोग आके उस इंफॉर्मेशन को क्या कर रहे हैं, रीड कर रहे हैं, उस पर कॉमेंट कर रहे हैं, ठीक है, अपनी सजेशंस भी दे रहे हैं। बट ब्लॉगिंग होती क्या है, एक पोस्ट होता है, एक वेबसाइट होती है। Blog is a type of website that focus on mainly on written content, written content पे फोकस किया जाता है and also known as blog post. अब इसमें दूसरा क्वेश्चन पूछ लिया गया कि डिफाइन ब्लॉगर ऑल्सो। तो ब्लॉगर क्या होते हैं? जो पर्सन इस वेबसाइट को मेंटेन करता है, जो ब्लॉग को मेंटेन करता है, जो उसमें कंटेंट लिखता है, उसे हम क्या बोलते हैं? ब्लॉगर बोलते हैं। A person who writes for and maintain a blog, उसको क्या बोलते हैं हम? ब्लॉगर बोलते हैं। तो आजकल बहुत टाइप की ब्लॉगिंग वेबसाइट होती है, जैसे फूड ब्लॉगिंग होती है, ठीक है, फूड ब्लॉगिंग वेबसाइट होती है, बिजनेस ब्लॉगिंग वेबसाइट होती है, लोग बिजनेस के ऊपर अपने कंटेंट लिखते हैं, ट्रैवल ब्लॉगिंग होती है। तो ये ब्लॉगिंग के टाइप्स हैं कुछ, तो ये भी आप याद सक-, याद रख सकते हैं कि बिजनेस ब्लॉगिंग होती है, फूड ब्लॉगिंग होती है, ट्रैवल ब्लॉगिंग होती है। तो ये कुछ पॉइंट्स आप क्या कर सकते हैं, रिमेंबर रख सकते हैं कि आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। क्लियर? नाउ तो ये क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा हेल्प करेंगे आपको एग्जाम के अंदर, क्योंकि एग्जाम में इसी टाइप से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और आपको ये डेफिनेशंस बहुत हेल्प करेंगी।
अब क्या लिखा है यहाँ पे, देखिए क्या लिखा है, expand the term SMPT HTTP। और आपको ये पता है कि दोनों प्रोटोकॉल है, तो आप फुल फॉर्म्स में भी याद रखना है, जो प्रोटोकॉल के फुल फॉर्म है उन्हें भी याद रखना है। तो एसएमपीटी का फुल फॉर्म क्या है भाई? Simple mail transfer protocol, HTTP का हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। और ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है बोर्ड में पहले, ठीक है। तो ये फुल फॉर्म आपको याद रखने हैं। व्हाट इज प्रोटोकॉल, इस टाइप का भी क्वेश्चन आ सकता है कि प्रोटोकॉल क्या होता है। तो प्रोटोकॉल एक्चुअली होता है क्या, मैंने आपको बताया है कि protocol are set of rules and regulations, कि भाई दो लोग आपस में क्या कर रहे हैं, डेटा ट्रांसमिशन कर रहे हैं, कम्युनिकेशन कर रहे हैं इंटरनेट पे। अब उनके बीच में कम्युनिकेशन किस तरह से होगा, किस रूल्स और रेगुलेशंस को फॉलो होके होगा, वो हमें कौन बताता है, वो प्रोटोकॉल बताते हैं। प्रोटोकॉल का मतलब क्या होता है, set of rules, a set of rules और procedure for transmitting data between electronic devices such as computer. जब आप कभी भी दो डिवाइसेस के बीच में डेटा ट्रांसमिशन होता है तो वहां पे प्रोटोकॉल वर्क करता है कि कैसे प्रोटोकॉल काम करेगा, कैसे डेटा ट्रांसमिशन होगा दोनों डिवाइसेस के बीच में। ओवरऑल नेटवर्क, अगर हम बोले नेटवर्क के ऊपर डेटा ट्रांसमिशन कैसे होगा, वो डिसाइड कौन करता है, प्रोटोकॉल करता है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो आप ये डेफिनेशन श्योरली एग्जाम के अंदर लिख सकते हैं, ठीक है। और ये सारे क्वेश्चंस बुक के हैं हमारे। नाउ नेक्स्ट क्या आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन ऐसे पूछा था, what are the advantage of social networking site and name any two. तो भाई सोशल नेटवर्किंग साइट के एडवांटेज भी हैं, डिसएडवांटेज भी हैं। तो यहां हमने क्वेश्चन बनाया है कि एडवांटेजेस क्या है, कि एडवांटेज क्या है, सपोर्ट लर्निंग है। आजकल सोशल मीडिया पे बहुत सारे लर्निंग प्लेटफॉर्म्स बन गए हैं जहां कि आप कुछ भी सीख सकते हैं, ठीक है। और इंफॉर्मेशन शेयरिंग और इंफॉर्मेशन को एक्सेस करना बड़ा आसान हो गया सोशल मीडिया पे। तो सोशल मीडिया के थ्रू आप बहुत सारी इंफॉर्मेशन जान लेते हैं, बहुत सारी चीजों को पता लग जाता है। कम्युनिकेशन करते हैं, ठीक है। आप क्या करते हैं, कम्युनिकेशन विद अदर्स, और दूसरों से क्या करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं। तो सोशल नेटवर्किंग का मेन एडवांटेज यही है कि हम लोगों से आपस में इंटरेक्ट करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, इंफॉर्मेशन की शेयरिंग होती है, वहां पे बहुत सारे काम होते हैं। तो आप ये एडवांटेज लिख सकते हैं। नेम एनी टू, कोई भी दो सोशल नेटवर्किंग साइट के एग्जाम्पल दे सकते हैं आप। मैंने यहाँ पे दिया है फेसबुक और ट्विटर, आप और भी दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ मैंने फेसबुक और ट्विटर दिया है। तो इस तरह से क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर बच्चे पूछा जा सकता है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन किस तरह से, write the short note on the following e banking and e shopping. इस तरह से भी कि आपको शॉर्ट नोट लिखने के लिए बोला जा सकता है कि e banking and e shopping क्या है। तो आपको पता है कि ई बैंकिंग को हम क्या बोलते हैं, इंटरनेट बैंकिंग भी बोलते हैं। हम क्या बोलते हैं, इंटरनेट बैंकिंग भी बोलते हैं, ठीक है।
ये बात भी ध्यान रखिएगा। तो अगर कहीं टर्म यूज किया जाए ई बैंकिंग की जगह इंटरनेट बैंकिंग, तो बात एक ही है। है क्या e banking? A method of banking in which customer conducts a transaction electronically via internet. तो आप जो भी ट्रांजेक्शन कर रहे हैं वो किसके थ्रू कर रहे हैं? इंटरनेट के थ्रू कर रहे हैं। और वो ट्रांजेक्शन कैसा? इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजेक्शन है। तो आजकल बहुत सारे ऐप हैं जो कि ई बैंकिंग को सपोर्ट करते हैं। अगर मैं नाम लूं तो यूपीआई, फोन पे, भारत पे, बहुत सारे ऐप हैं, ठीक है, जो कि ई बैंकिंग को सपोर्ट करते हैं, जिसके थ्रू आप मनी ट्रांसफर कर रहे हैं एक जगह से बैठे दूसरे किसी लोगों को, ठीक है। तो ई बैंकिंग इंटरनेट के थ्रू क्या करना, ट्रांजेक्शन करना, उसी को हम बोलते हैं ई बैंकिंग या इंटरनेट बैंकिंग। ई शॉपिंग क्या है? शॉपिंग तो हम सब करते हैं, शॉपिंग तो हम सब करते हैं। और ई शॉपिंग क्या है? ई शॉपिंग का मतलब जो शॉपिंग हम ऑनलाइन करते हैं उसे हम क्या बोलते हैं? ई शॉपिंग बोलती हैं। तो ऑनलाइन शॉपिंग भी बोला जाता है, ठीक है, ई शॉपिंग को। ऑनलाइन शॉपिंग भी टर्म यूज किया जा सकता है इसके लिए। तो online shopping is the form of electronic commerce. Electronic commerce के मतलब मतलब डिजिटल कॉमर्स, क्योंकि हम ये कैसे किसके थ्रू पॉसिबल हो पा रहा है? इंटरनेट के थ्रू पॉसिबल हो पा रहा है online shopping, which allows customer consumer to directly buy goods service from seller. तो आप क्या कर रहे हो ई शॉपिंग में? एक्चुअली हो क्या रहा है ई शॉपिंग में? सेलर है, आप क्या कर रहे हो? गुड बाय कर रहे हो। तो लोग सेल भी कर रहे हैं वहां पे और बाय भी कर रहे हैं from seller over the internet using a web browser और मोबाइल एप्लीकेशन। तो बहुत सारे ऐसे e bank e shopping applications हैं, ठीक है, और वेबसाइट्स भी हैं जिनके थ्रू आप सामान खरीदते हो, सामान बेचते हो, ठीक है। तो ई बिजनेस भी बोला जा सकता है इसको, हम टर्म ई बिजनेस भी यहाँ पे यूज कर सकते हैं, ठीक है। ऑनलाइन बिजनेस भी बोल सकते हैं इसको हम। ई कॉमर्स के अंदर आता है ये, ऑनलाइन बिजनेस या ई कॉमर्स के अंदर आता है। जो बिजनेस ऑनलाइन किया जाता है उसको हम ई कॉमर्स बोलते हैं या ऑनलाइन बिजनेस भी बोलते हैं। तो e shopping comes under the e commerce, क्योंकि शॉपिंग में एक्चुअली हो क्या रहा है, बिजनेस ही तो हो रहा है। क्लियर? तो इस तरह से आप शॉर्ट नोट लिख सकते हैं, आपसे पूछा जा सकता है, तो इस तरह से आप डेफिनेशंस को डिफाइन कर सकते हैं। Next question, what do you understand by the e learning? Mention two advantage of e learning. E learning से आप क्या समझते हैं और उसके दो एडवांटेज आपको लिखने हैं। तो सिंपल है कि भाई ई लर्निंग का मतलब क्या है, जो लर्निंग आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे कर रहे हो, ऑनलाइन इंटरनेट के थ्रू जो लर्निंग कर रहे हो उसे हम क्या बोलते हैं, ई लर्निंग। अभी हम क्या कर रहे हैं, ई लर्निंग कर रहे हैं। आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेनिंग या लर्निंग कर रहे हो तो उसको हम ई लर्निंग बोलते हैं। A system of learning and teaching through electronic media specially the internet. तो इंटरनेट के थ्रू जो आप टीचिंग या लर्निंग कर रहे हो उसे हम ई लर्निंग बोलते हैं। उसके दो एडवांटेज बताने। सबसे अच्छी बात क्या है कि भाई एडवांटेज क्या है कि online courses bring education right to your home. बिल्कुल आप कहीं भी बैठे, घर पे बैठे बैठे आप कुछ भी सीख सकते हैं ऑनलाइन ई लर्निंग के थ्रू। तो ये इसका एक एडवांटेज है। Online courses offer more individual attention, बिल्कुल सही बात कि आप ऑनलाइन जब पढ़ते हो तो आप जो अटेंशन होती है वो इंडिविजुअली होती है। हर इंसान इंडिविजुअल पढ़ता है ऑनलाइन पे, ऐसा नहीं मल्टीपल लोग, बहुत सारे लोग एक साथ देखते हैं, बट कुछ लोग ऑनलाइन इंडिविजुअली अटेंड करते हैं कि भाई कुछ भी अलग से अकेले बैठ के सीख सकते हैं। तो ये कुछ एडवांटेजेस हैं ई लर्निंग के। तो ये क्वेश्चन आया भी हो, आ चुका है पहले भी, तो आपको ई लर्निंग के बारे में समझना है कि a system of learning and teaching through the electronic media means specially internet. Clear है? तो सिंपल सी बातें हैं ये, और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है सारे जितने अभी तक हमने डिस्कस किए। अब देखिए यहां पे क्या, write a short note on SMS and MMS. आपको शॉर्ट नोट लिखना है, ठीक है, किस पे? एसएमएस एंड एमएमएस पे। तो आपको पता है एसएमएस होता है क्या। सबसे पहले तो एसएमएस के फुल फॉर्म लिख सकते हैं आप। SMS stands for short messaging service. It is the oldest and most widely used form of text messaging on mobile devices, क्योंकि एसएमएस के थ्रू आप करते क्या हो, टेक्स्ट मैसेज करते हो मोबाइल के थ्रू, ठीक है। There are some problems with the SMS like it allows message length up to 160 character. तो इसमें क्या होता है कि भाई इसमें 160 कैरेक्टर से ज्यादा आप मैसेज नहीं लिख सकते एक बार में, तो ये सिर्फ 160 कैरेक्टर ही अलाउ करता है। तो ये शॉर्ट नोट लिखा हमने एसएमएस पे, ऐसे एमएमएस पे लिख सकते हैं कि एमएमएस का मतलब क्या है, stands for multimedia messages service. It is a just an extension of feature of the MMS. It allows user to send multimedia like images, GIF, video with text which allow, which was not supported by MMS. तो इसका एक्सटेंशन है ये कि यहाँ पे जो भी मैसेज आप भेज सकते हो वो आप किसी मीडिया के फॉर्म में भेज सकते हो, मतलब ऑडियो, वीडियो, ठीक है, कोई इमेजेस। तो ये इसका एक्सटेंडेड वर्जन है एमएमएस। क्लियर? तो ये शॉर्ट नोट आप लिख सकते हो, आपका अगर एग्जाम में पूछा जाए तो हाई चांसेस इनके क्वेश्चन के आने के। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, what is the difference, what is the basic difference between HTTP and HTTPS? हमें पता है कि दोनों क्या है, प्रोटोकॉल है। ये दोनों ही क्या है हमारे प्रोटोकॉल है, दोनों ही प्रोटोकॉल सेम है, बस एक्स्ट्रा एस क्यों है, सिर्फ एक्स्ट्रा एस किस लिए, वो सिक्योर ज्यादा है। तो HTTP is considered to be unsecure and HTTP is secure. तो ये डिफरेंस हो सकता है कि भाई जो एचटीटीपी होता है वो लेस सिक्योर होता है और वो मोर सिक्योर होता है, क्योंकि उसमें एक्स्ट्रा एस जो होता है वो एसएसएल लेयर ऐड कर देता है इसमें, मतलब सिक्योर सॉकेट लेयर ऐड कर देता है।
ठीक है, दूसरा डिफरेंस क्या है, एनएसटीटीपी इंक्रिप्शन इज एब्सेंट। यहाँ पे क्या है, इंक्रिप्शन एब्सेंट होता है क्योंकि जो यहाँ पे डेटा है वो सिक्योर नहीं है, वो कोडेड डेटा नहीं होता, बट यहाँ पे इंक्रिप्शन इज प्रेजेंट, मतलब जो भी डेटा यहाँ पे जा रहा है ट्रांसमिशन वो हाइड होके जा रहा है, जो भी डेटा का ट्रांसमिशन हो रहा है वो हाइड होके हो रहा है, बट इसमें हाइड नहीं हो रहा है। ठीक है, तो ये बेसिक डिफरेंस आप बता सकते हैं, एग्जाम में इसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। What is the SMTP, why it is required? SMTP क्या है, आपको पता है कि एसएमटीपी जो प्रोटोकॉल है वो हम किस लिए यूज करते हैं, जब हम मेल का यूज करते हैं तो वहां पे ये प्रोटोकॉल वर्क करता है, और इसकी रिक्वायरमेंट क्यों है ये भी पूछा जा सकता है। तो simple mail transfer protocol is the standard protocol for email, ये याद रखिएगा, ईमेल में यूज किया जाता है जब ईमेल की सर्विस में ये प्रोटोकॉल वर्क करता है। Service SMTP provide the ability to send and receive email message, कि ये जो प्रोटोकॉल है ये ईमेल पे वर्क करता है, ये हमें क्या प्रोवाइड करता है कि आप मैसेज भेज रहे हैं, सेंड कर रहे हैं, रिसीव कर रहे हैं ईमेल सर्वर के थ्रू, तो यहां पे ये प्रोटोकॉल वर्क करता है। So it is only works for outgoing email. और ये भी याद रखना है कि एसएमटीपी वर्क करता है आउटगोइंग ईमेल, मतलब जो सेंडर जब ईमेल सेंड करता है उसके वक्त, ठीक है, जब सेंडर ईमेल सेंड करता है तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे ये वर्क करता है एसएमटीपी, रिसीवर साइड पे नहीं करता, सेंडर साइड पे वर्क करता है। इस बात का भी आपको क्या रखना है, ध्यान रखना है। To be able to send emails you need to provide a correct SMTP server when you set up email client. जब आप क्या कर रहे हैं, किसी से भी ईमेल भेज रहे हैं किसी को भी, तो वहां सेंडर वाली साइड पे ये एसएमटीपी काम करता है। तो एसएमटीपी रिक्वायरमेंट है, अगर एसएमटीपी प्रोटोकॉल नहीं होगा तो आप ईमेल सेंड नहीं कर पाएंगे, ईमेल सेंड करने में डिफिकल्टी आएगी, तो ये सेंडर वाली साइड पे वर्क करता है। एक बात और बता दे रहा हूं, रिसीवर वाली साइड पे ये वर्क करता है, ठीक है। पीओपी थ्री इसका मतलब होता है पोस्ट ऑफिस, ठीक है, पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल वर्जन थ्री, ये रिसीवर वाली साइड पे वर्क करता है, ये रिसीवर वाली साइड पे वर्क करता है, ठीक है। तो दोनों ही प्रोटोकॉल ईमेल में वर्क करते हैं, बट एक सेंडर साइड पे वर्क करता है, एक रिसीवर वाली साइड पे वर्क करता है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चंस आपसे फ्रेम हो सकते हैं, तो इस तरह से आप डेफिनेशंस लिख सकते हैं। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, what is the web browser. Web browser क्या है, आपको पता है कि वेब ब्राउजर के बारे में कि वेब ब्राउजर होता है कि एक्चुअली वेब ब्राउजर एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है जिसका यूज हम इंटरनेट वर्ल्ड वाइड वेब पे, वर्ल्ड वाइड वेब क्या है, एक रिसोर्सेज है जो वेब पेजेस और वेबसाइट स्टोर करके रखता है, तो उसको एक्सेस करने के लिए यूज करते हैं। तो web browser is a application software for was accessing W W ठीक है, वर्ल्ड वाइड वेब, क्योंकि वर्ल्ड वाइड वेब में है क्या, पूरी इंफॉर्मेशन तो इसी के पास है। इनको एक्सेस करने के लिए हमें एक ब्राउजर चाहिए, एक ब्राउजर चाहिए। नेम एनी टू ब्राउजर, आप कुछ भी नाम दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे गूगल क्रोम, माइक्रोसॉफ्ट, ठीक है, बहुत सारे वेब ब्राउजर अवेलेबल हैं, बहुत सारे, आप उन दो के किसी के नाम दे सकते हैं, बट मोस्ट जो सबसे कॉमन है उनके नाम मैंने यहाँ पे यूज किए हुए हैं। क्लियर? तो इन तरह, इसी तरह से क्वेश्चंस बनेंगे। Now how W W different from the internet. अब क्वेश्चन पूछा है कि W W different from the internet, कैसे डिफरेंस है, तो आप डिफरेंस कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे डिफरेंस किया हुआ है, टू, दो पॉइंट लिखे हैं मैंने यहाँ पे। देखिए, internet means connecting computer to other computer anywhere in the world. Internet actual में एक नेटवर्क है, एक नेटवर्क है जिसके थ्रू हम सब कनेक्टेड हैं all over the world. But world wide क्या है? World wide web which is a collection of information which is accessed via internet. World wide web के पास एक्चुअली में क्या है, इंफॉर्मेशन का कलेक्शन है जिसको हमें एक्सेस करने के लिए इंटरनेट की नीड होती है, इंटरनेट की जरूरत पड़ती है। तो इंटरनेट एक नेटवर्क है, एक फिजिकल नेटवर्क है, आर्किटेक्चर है, ठीक है, ये एक सर्विस है, ये एक सर्विस है इंटरनेट की। इंटरनेट इज अ इंफ्रास्ट्रक्चर, क्योंकि एक क्या नेटवर्क है, वो एक इंफ्रास्ट्रक्चर है, और W W is a service on top of that infrastructure. तो ये डब्ल्यू डब्ल्यू जो है वो सर्विस है, क्योंकि इसके पास कलेक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन है और उन इंफॉर्मेशन को एक्सेस करने के लिए हमें क्या चाहिए, इंटरनेट चाहिए। तो ऐसे डिफरेंस कर सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए नाउ नेक्स्ट मूव ऑन. क्या क्वेश्चन है, difference between web browser and web server. आपको डिफरेंस करना है कि वेब ब्राउजर और वेब सर्वर के बीच में डिफरेंस करना है, तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। वेब ब्राउजर क्या है? वेब ब्राउजर एक एप्लीकेशन है जिसको आप यूज करते हैं इंटरनेट एक्सेस करने के लिए। वेब ब्राउजर इज एप्लीकेशन, ठीक है, web browser is an application program that displays a web document. It usually use the internet service to access the document. Simple सी बात है कि जब आप वेब ब्राउजर का यूज करते हैं तो आप वहां पे क्या करते हैं, डिस्प्ले होता है आपको, वेब पेजेस, वेबसाइट डिस्प्ले होती हैं, तो वेब ब्राउजर एक सॉफ्टवेयर हो गया। अब वेब सर्वर क्या है? वेब सर्वर एक कंप्यूटर है। It is a computer program that opens web pages and response when client computer requested. तो वेब सर्वर एक्चुअली क्या है, कंप्यूटर है जिसके पास वेब पेजेस, वेबसाइट्स क्या है, स्टोर है। जब आप रिक्वेस्ट करते हैं थ्रू दी वेब ब्राउजर, जब आप कोई भी वेब ब्राउजर यूज करते हैं तो आप क्या करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं, कुछ भी टाइप करते हैं, वो रिक्वेस्ट कहां जाती है, वेब ब्राउजर लेके वेब सर्वर के पास जाता है। वेब सर्वर वो रिक्वेस्ट रिसीव करता है और रिक्वेस्ट के अकॉर्डिंग आपको डेटा डिलीवर करता है, और वो डेटा ला के आपको वेब पेजेस की फॉर्म पे डिस्प्ले कौन कराता है, वेब ब्राउजर डिस्प्ले कराता है, ठीक है। तो ये एक स्टोर है जहां पे वेब पेजेस और वेबसाइट्स क्या हैं, स्टोर हैं, ठीक है।
सर्वर। तो ये डिफरेंस कर सकते हैं आप ऐसे। फिर क्या बन सकता है, how web browser different from the search engine. Search engine और वेब ब्राउजर कैसे डिफरेंट है, ये भी क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है। तो बात करते हैं, a search engine is use to find the information in the world wide web and display the result at one place. तो सर्च इंजन का काम क्या है कि सर्च का मतलब ढूंढना, बहुत सारी ट्रिलियंस और मिलियंस ऑफ इंफॉर्मेशन में आपके लिए इंफॉर्मेशन को ढूंढना वो सर्च इंजन का काम है, वो सर्च इंजन का काम है। वेब ब्राउजर का काम, web browser uses the search engine, web browser search engine का यूज करके to retrieve and view the information from web pages and present on the web server. तो सर्च इंजन का काम क्या है, वो इंफॉर्मेशन को ढूंढना, और वेब ब्राउजर का क्या काम है, आपकी रिक्वेस्ट को सर्वर तक लेके जाना। ठीक है, ये डिफरेंस है। तो ऐसे आप डिफरेंस कर सकते हैं, ये डेफिनेशंस लिख सकते हैं, इस तरह से डिफरेंस किया जा सकता है एग्जाम के अंदर। What is web service, अब वेब सर्विस क्या है, तो देखिए इंटरनेट पे बहुत सारे कम्युनिकेशन होते हैं, हम आपस में क्या करते हैं, मशीन जो होती है हमारी कम्युनिकेट करती है, कंप्यूटर्स, मोबाइल्स, स्मार्टफोन्स, ठीक है, टैबलेट्स, ये सब कम्युनिकेट करते हैं। तो वेब सर्विस एक्चुअली है क्या, web service is a software system that supports interoperable machine to machine interaction over a network. बिल्कुल सही बात है, मशीन टू मशीन मतलब दो कंप्यूटर आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं किसी वेब सर्विस के थ्रू। बहुत सारी वेब सर्विस है, ईमेल है, ये भी वेब सर्विस है, ठीक है, वेब चैट है, ये भी वेब सर्विस है एक। तो जो सर्विस हमें इंटरनेट दे रहा है कम्युनिकेट करने के लिए आपस में, वो सर्विस को हम बोलते हैं वेब सर्विस। तो आप इस तरह से डेफिनेशंस लिख सकते हैं अपने एग्जाम के अंदर, ठीक है। तो ये थे हमारे क्वेश्चन। ये क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि एग्जाम के अंदर इसी तरह से क्वेश्चन फ्रेम होंगे, ठीक है। ये क्योंकि सिलेबस के अंदर है हमारी सारी चीजें, तो आपको इन क्वेश्चंस की डेफिनेशन जो मैंने बताई इस तरह से लैंग्वेज आप यूज कर सकते हैं और बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल रहेगा आपके लिए, ठीक है। जब आप सब कुछ पढ़ लेंगे तब आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे, खुद लिखेंगे या ये लैंग्वेज यूज करेंगे, तो आपके लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिट होगा और अच्छे से मार्क्स स्कोर कर पाएंगे अपने एग्जाम के अंदर। क्लियर? चलिए, तो अगर क्लास पसंद आती है तो Computer Application की क्लास अगर पसंद आती है तो लाइक जरूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, ठीक है, कि नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, और शेयर करिए अपने फ्रेंड सर्कल में कि computer application subject code 165 की जो आपकी प्लेलिस्ट है वो पूरी कंप्लीट हो गई है doubtnut के चैनल पे नाइन टू टेंथ पे। तो आप वहां पे वो पूरी प्लेलिस्ट देख सकते हैं जिसमें एचटीएमएल भी है, सीएसएस भी है, नेटवर्किंग यूनिट पूरी कंप्लीट कर दी है, हर एक पॉइंट कंप्लीट कर दिया, विद क्वेश्चंस कर दी है, Theory Based Questions, क्योंकि आपके एग्जाम में सब्जेक्टिव क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। तो आप उस प्लेलिस्ट को देख सकते हैं, अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं और उस प्लेलिस्ट को शेयर भी कर सकते हैं।
ठीक है। तो मिलते हैं अगली क्लास में, नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए students bye bye, take care, अपना ध्यान रखिए और प्रिपरेशन करिए और प्लेलिस्ट को आप देखिए और समझिए कि क्या उसमें बातें की गई हैं और उसी तरह से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ईच एंड एवरी पॉइंट को आपको ध्यान से समझना है। चलिए बाय बाय, टेक केयर।